aapano aangan देखने वाला सारे भाई बहना ने घना घना राम राम सा। तो आज मैं मेरे किचन गार्डन में सब्जी तोड़ के लेके आई हूँ। यहाँ की सब्जी है और गर्मियाँ में सब ज़्यादा चल रही है अभी फ़िलहाल। इन कद्दू भी बोला और हमारी जगह लोकल भाषा में इन पेठो भी बोला। तो मेरे किचन गार्डन के अंदर पेठे की बेल है और भी के कई सारा पेठा लाग रहे हैं। तो मैं आज ये कद्दू की सब्जी की रेसिपी बनाने की विधि बताऊंगी। तो मैं कद्दू ने तीन भाग में तोड़ लियो, छील के एक ही मोटी मोटी कापी बना ली है जी हाँ। एक कुकर के अंदर दो चम्मच तेल, सरसों को तेल की सब्जी है बनानी चाहिए, रिफाइंड तेल में नहीं, और घी में चमक दो या कद्दू की सब्जी सरसों का तेल में बना के देखो। तो प्याज है, हरी मिर्च है, लहसुन है। तो तेल गर्म होने के बाद में चुटकी भर हींग डाल दी, एक चम्मच जीरो डाल दियो, एक चम्मच मेथी दाना डाल दिया और एक चम्मच राई डाल दी मसाले के छौंक के अंदर। मीठा नीम की पत्ती डाल दी और लहसुन बारीक काटेड़ा वो भी डाल दियो। बारीक काटेड़ा प्याज है ये भी मैं छौंक के अंदर डाल के ब्राउन होने तक फ्राई करूँ। स्लो गैस के अंदर मैं प्याज ने तेल के अंदर भून रही हूँ, फ्राई कर रही हूँ। फ्राई होने के बाद में हरी मिर्च की बारीक कटेड़ी दो हरी मिर्च हैं वह भी मैं एक अंदर ही छौंक में डाल दी। और जगह बारीक टुकड़ा एक चम्मच हल्दी डाल दी पहली तेल के अंदर, ताकि जो पेठा की जकी आप सब्जी बना रहे हैं अभी के छौंक के अंदर हल्दी डाल दें तो इनमें कलर और भी सुंदर आ जाएगा। तो पेठे की जकी मोटा टुकड़ा में काट के सब्जी लाई हूँ वह भी मैं छौंक के अंदर दो मिनट के लिए इन्हें फ्राई कर रही हूँ। और स्वाद के अनुसार नमक डाल दियो, कम ज़्यादा आपके स्वाद के अनुसार नमक डाल दो।
हल्दी और नमक दोनों मसालों इस सब्जी के अंदर मिला दिए है। लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, अच्छे तरीके में मिला दियो। धनिया पाउडर एक चम्मच, भुनेड़ो जीरो पीस के है पीसेड़ो एक चम्मच, अमचूर पाउडर भी एक चम्मच। एक ही जगह अमचूर की जगह आप कच्ची कैरी भी घेरा डाल दिया ना एक सब्जी के अंदर तो भी बाकी है खट्टी मीठी सब्जी है, बहुत ही टेस्टी बने। पेठे की सब्जी है जिकी के अंदर अमचूर डाल दो या कच्ची कैरी भी डाल सको। तो अमचूर हुआ तो अमचूर मैं अमचूर डाल दियो एक चम्मच। फ्राई होने के बाद में, मसालो पकने के बाद में दो चम्मच में पानी डाल के फिर दोबारा और सारी सब्जी मिला दी। ये पेठे की सब्जी में ज़्यादा टाइम ना तो टाइम लगे और ज़्यादा ना उबालनी पड़े। सब बड़ी चीज़ एक ही है, गुड़ डाल दो या चीनी, गुड़ नहीं खाना चाहे चीनी डालनी चाहे तो दो चम्मच चीनी डाल दो। मैं इस सब्जी के अंदर थोड़ा सा टुकड़ा के अंदर गुड़ डाल दिए और प्लेट ढक दिए और सब्जी बिल्कुल एकदम दो ही मिनट में फटाफट बन के तैयार होगी। सब्जी एकदम सॉफ्ट हो गई है। आ देखो मसालेदार सब्जी, पेठे की सब्जी में जिया मीठो डाल दियो, अमचूर डाल दियो तो खट्टी मीठी बहुत ही टेस्टी बन गई, बहुत ही सुंदर बन के तैयार हो गई है। और मैं अब एक बाउल के अंदर इन्हें निकाल दिए। सब्जी के अंदर मैं कसूरी जी की मेथी बोला, वह पत्ता जगह कसूरी मेथी सूखी है वह मैं के अंदर सब्जी के अंदर डाल दी। इसकी भी खुशबू बहुत हो जाए, दाना मेथी की भी खुशबू बहुत हो जाए। किचन गार्डन की मैं थान मेरा किचन गार्डन में जो पेठा की बेल है बा थान दिखा रही हूँ। और किचन गार्डन के अंदर ही बहुत सारी यहाँ की सब्जी लाग रही, बहुत सारा पेठा भी लाग रहे हैं, वह भी मैं थाना आज सारा दिखाऊंगी। तो कम कम तीन चार चार किलो के वजन को पेठो है, तो ये तीन चार भाग कर लिए हैं। यहाँ का पेठा कम कम सात आठ पेठा लाग रहे हैं। दो पेठा तो तोड़ लिया ही, बाकी का छोटा ही। मैं आगे थान और रेसिपी डालूंगी, क्या के के चीज़ बनानी है, क्या क्या बनानी, वह भी मैं थान रेसिपी डाल के बताऊंगी कभी पेठा हूँ और के चीज़ बनाए।
तो मारो किचन गार्डन और मारे पेठे की जगह सब्जी की रेसिपी है बात थाने किसी की लगी तो बात कमेंट करके बताओगा और अच्छी लगी हुआ तो लाइक और शेयर करोगा। तो थोड़ी सी जगह के अंदर बहुत सारी सब्जी हैं वह किचन गार्डन के अंदर डेली मिल जाए ही और किचन गार्डन को भी आनंद शाम को सुबह दोनों टाइम ले रहे हैं। तो अब थाने में पेठे की जगह सब्जी बेल है बात दिखा रही हूँ और पेठा है जो कद्दू बोला। ए देखो जब लागना शुरू हो जाए तो पत्ता पत्ता पर ए, पेठा लागना शुरू हो जाए, कई खराब भी हो जाए पर एक दो पीस यहाँ का खराब भी निकल जाए। काकड़ी भी बहुत बेला के अंदर दिखे भी कोनी और कई बार तो मोटी होने के बाद में पता चला कि काकड़ी लाग रही। तो यहाँ का काकड़िया भी लाग रही हैं और पेठा भी बहुत सारा लाग रहे हैं, काकड़ी भी बहुत सारी लाग रही हैं, लोहिया हैं वह भी खूब हैं, मतीरिया हैं वह भी मैं ज्यों ज्यों थान डालती रहूँगी ज्यों ज्यों थाने किचन गार्डन को दिखाती रहूँगी कि भाई आज सब्जी के चीज़ की तोड़ के और किचन गार्डन में कौन सी सब्जी लगा रखी है। तो वो पेठो भी तोड़ के लिया तो लियो जी थान थारो अब करा में राम राम, फिर मिला अगले वीडियो।